कैसे हैं आप लोग? चलिए हम लोग शुरू करते हैं पॉलिटी का एक नया टॉपिक। देखिए, लॉकडाउन सिचुएशन में हम लोगों ने सबसे ज़्यादा पॉलिटी पढ़ी, लेकिन इधर बीच हमने पॉलिटी की क्लासेस काफ़ी रोक रखी थी। उसके बाद आपको नए नए सब्जेक्ट पढ़ने को मिले, जैसे इकोनॉमी हो गया, या फिर आपकी क्लासेस चलना शुरू हो गई हैं मॉडर्न इंडिया की भी। तो ऐसे करके धीमे धीमे अब समय भी है हम लोगों के पास, तो अब धीमे धीमे करके हम लोग अपना डिटेल में सारी टॉपिकों को कवर कर लेंगे। अब रह गई बस लाइव की समस्या, तो वो धीमे धीमे उसको भी सुधार दिया जाएगा। तो चलिए, पॉलिटी का हम लोगों ने राज्य सरकार तक तो पढ़ लिया था, अब एक नया टॉपिक लेके आते हैं, आपात उपबंध। अब आपात उपबंध के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे कि आपात उपबंध है क्या। <clears throat> देखिए, संविधान में क्या है कि भारतीय संविधान में एक बड़ी अच्छी व्यवस्था की गई। होता क्या है कि अपने EMERGENCY सिचुएशन के लिए कैसे केंद्र सरकार पावर को पावर को एब्जॉर्ब करेगी, लेगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा प्रॉपर व्यवस्था की गई है कि ये आपात व्यवस्था है क्या, ये आपात उपबंध है क्या। तो संविधान के अनुसार अगर आप देखेंगे तो भाई कोई भी सरकार है, संविधान के अनुसार आप देखेंगे तो क्या है, कोई भी सरकार है तो उसमें क्या है कि कोई भी ऐसी अचानक कोई परिस्थितियाँ पैदा हो सकती हैं, कोई संकट आ सकता है, सामना करना पड़ सकता है, तो उस संकट की घड़ी में किस तरीके से संविधान के, के द्वारा जो शक्तियाँ प्रदान की जाएंगी उसका प्रयोग कैसे किया जाएगा, इस संबंध में बतलाया गया है। आपातकाल का मतलब ये नहीं कि केवल तीन सौ बावन जो आप लोग समझते हैं। आपात उपबंध हमारे यहाँ कई तीन तरीके के दिए गए हैं। एक होता है कि राष्ट्रीय आपातकाल, दूसरा होता है हमारा <clears throat> राष्ट्रपति शासन, तीसरा होता है वित्तीय आपातकाल। राष्ट्रीय आपातकाल में हम सुरक्षा से जुड़े हुए मुद्दों को देखते हैं, ठीक है, वायु युद्ध या फिर आंतरिक आंतरिक सशक्त विद्रोह, इस तरीके की चीज़ों को देखते हैं। वहीं दूसरे तरफ हम लोग राष्ट्रपति शासन में क्या देखते हैं कि वहाँ क्या है, <clears throat> राज्यों का राज, अगर राज्य सरकारें संविधान के अनुरूप नहीं चलाई जाती तो राज्यपाल महोदय की रिपोर्ट के आधार पर उनकी सरकार को बर्खास्त करके केंद्र सरकार राष्ट्रपति शासन लगा देती है, यानी राज्यपाल वहाँ पर शासन करता है केंद्र के प्रतिनिधि के रूप में, ठीक है। और तीसरा होता है वित्तीय आपातकाल, उसमें क्या होता है कि जब फाइनेंशियल EMERGENCY आ जाए, पैसा ही ख़त्म हो जाए, पैसे की से जुड़ी कोई समस्या आ जाए, पता चला कि हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट बहुत ज़्यादा बढ़ गया या फिर हमारा भुगतान संतुलन बहुत बढ़ गया, तो इस तरीके की जब समस्याएं आती हैं तब हम लोग क्या करते हैं, आपात उपबंधों का प्रयोग करते हैं। और इसको लेकर भी संविधान में विशेष तरीके से उसको डिस्क्राइब किया गया है, बताया गया है एक एक चीज़ को कि ऐसा ना हो कि मनमानी कर दें सरकारें, क्योंकि ये बड़ा अच्छा क्लॉज है आपातकाल का। उसमें क्या है कि केंद्र बहुत मजबूत हो जाएगी। चलिए हम लोग उसमें तो आगे चलेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि <clears throat> ये जो आपातकाल है, भारत में जो व्यवस्था है आपातकाल की, वो कैसी है। तो देखिए, ये एकात्मक विशेषता के रूप में है, ये ज़रूर याद रखिएगा। कैसे?
क्योंकि जब आपातकाल लगेगा, जो भी हम लोग पढ़ेंगे पूरा, आप लोग लेक्चर को देखेंगे तब समझ में आएगा कि इस आपातकाल में क्या होता है कि केंद्र ज़्यादा मजबूत हो जाता है, और केंद्र ज़्यादा मजबूत हो जाएगा तो क्या होगा, यह केंद्र जो मजबूत, केंद्र का मजबूत, मजबूत होना किसकी विशेषता होती है, वो होती है हमारी एकात्मक की, जहाँ क्या होता है शक्तियों का केंद्रीकरण होता है केंद्र के पास, एकात्मक की पूरी ये व्यवस्था रहती है, ठीक है, जहाँ क्या होता है सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर होता है। तो यहाँ पर जो भारत में व्यवस्था ली गई है, हालांकि हम लोग अर्धसंघीय प्रणाली हैं, तो हम लोगों ने यहाँ पर एकात्मक विशेषता के तहत ही हमने लिया है आपातकाल, ठीक। जहाँ पर कोई भी EMERGENCY आती है, मान लीजिए बॉर्डर स्टेट ही है, बॉर्डर स्टेट में मान लीजिए युद्ध ही हो गया या फिर कुछ इस तरीके की सशस्त्र विद्रोह हो गया, तो ऐसी परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने विविधता में एकता के समायोजन के लिए कि वहाँ पर राज्य सरकारें पूरी तरीके से काम करने में विफल रह रही हैं, तो वहाँ पर हम लोग एकात्मक लक्षण को अपना लेते हैं, यानी पूरी तरीके से केंद्र मजबूत हो जाता है, ठीक है। तो हम भारत में जो आपातकाल की व्यवस्था है वो एकात्मक के रूप में है, जहाँ सारी पावर किसके पास ट्रांसफ़र हो जाती है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चली जाती है। अब बात करते हैं कि हम लोग कि हमारे यहाँ भारत में, भारत में जो आपात उपबंध हैं वो किस तरीके के हैं, कौन सी असाधारण परिस्थितियों के, के लिए बोला गया है। तो तीन तरीके के आपात उपबंध हैं भारत में। पहला कौन सा है, राष्ट्रीय आपात, नेशनल EMERGENCY, ठीक है, नेशनल EMERGENCY, जिसे हम लोग प-, उन्नीस सौ पचहत्तर वाले एग्जाम्पल को आप लोग देख लीजिएगा, <clears throat> तो वहाँ पर EMERGENCY लगाई गई थी। दूसरा होता है राष्ट्रपति शासन, जहाँ पर क्या होता है, राज्यपाल के रिपोर्ट के आधार पर वहाँ की राज्य सरकारों की जो राज्य सरकारों को बर्खास्त कर दिया जाता है और वहाँ पर केंद्र के प्रतिनिधि के रूप में राज्यपाल का शासन होता है। हम लोगों ने क्वेश्चन प्रैक्टिस में देखा होगा कि ये बड़ा चर्चा में आया था तीन सौ छप्पन, या राज्यपाल वाले सेशन में हम लोगों ने समझा था कि तीन सौ छप्पन कितना इंपॉर्टेंट है। और तीसरा होता है वित्तीय आपातकाल, जो भी चर्चा की है कि जब फाइनेंशियली हम लोग एकदम कमज़ोर हो जाएं, ठीक है। तो ये तीन तरीके के आपात उपबंधों की चर्चा की गई है। तो कहाँ की गई है, भारतीय संविधान में किस जगह की गई है, तो नोट डाउन कर लीजिएगा कि भा-, भाग अठारह, पार्ट एटीन और अनुच्छेद तीन सौ बावन से लेकर तीन सौ साठ तक इसमें तक आपात उपबंधों की बात की गई है, तीन सौ बावन से लेकर तीन सौ साठ तक। और कौन से भाग में, भाग अठारह में, ठीक है। तो ये तीन प्रकार की असाधारण परिस्थितियां हैं कि जब बाह्य युद्ध, जैसे राष्ट्रीय आपात में क्या है कि बाह्य यु-, बाह्य युद्ध हो गया या सशस्त्र विद्रोह हो गया, इस, इन सब आधारों पर, या फिर राष्ट्रपति शासन या वित्तीय आपातकाल। तो ये लोग हम, ये सब जो टॉपिक है हम लोग इसको धीमे-धीमे समझने का प्रयास करेंगे इस लेक्चर से। तो सबसे पहला जो टॉपिक हम लोगों का आता है वो आता है राष्ट्र, राष्ट्र, राष्ट्रीय आपात, अनुच्छेद तीन सौ बावन।
ठीक है, तो अनुच्छेद तीन सौ बावन के हम लोगों हम लोगों को अनुच्छेद तीन सौ बावन किस तरीके से पढ़ना है ये समझ लेते हैं। पहले हम लोग पढ़ते हैं सामान्य पहलू के बारे में कि क्या है अनुच्छेद तीन सौ बावन, क्या क्या चीज़ें हैं इसकी। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे इसके बारे में कि लगाने की क्या प्रक्रिया है। अनुच्छेद तीन सौ बावन के बारे में समझेंगे कि लगाने की क्या प्रक्रिया है, कैसे लगेगा, कैसे इम्पोज होगा, कौन लगाएगा। और तीसरी चीज़ हम लोग पढ़ेंगे कि हटाया कैसे जाएगा, लग तो गया है भाई लेकिन हटेगा कैसे। और चौथा चीज़ होता है प्रभाव, जो इम्पैक्ट पड़ता है कि <clears throat> चाहे वो विधायिका पर पड़े, चाहे वो कार्यपालिका पे पड़े, चाहे वो मूल अधिकारों पे पड़े, इस तरीके से हम प्रभावों की चर्चा करेंगे। देखिए ये जो चार सेक्शन आपके स्क्रीन पे दिख रहे हैं, लगभग इसी से आपके सारे क्वेश्चन हो जाते हैं, एमसीक्यू जो जितने भी हैं। और UPSC/UPPSC में ये टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट रहता है, चाहे वो आर्टिकल हो गया, जो उसके कुछ समय है वो हो गया, ये सब सारी चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। तो चलिए हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रावधान हम लोग लिए कहाँ से। तो अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रावधान हम लोगों ने लिया है 1935 के अधिनियम से। ठीक है, हालांकि हम लोगों के संविधान में लगभग 200 जो आर्टिकल 200 तक, मतलब 200 आर्टिकल हम लोगों ने 1935 से एज it is ले लिया था। ठीक है, तो 1935 के अधिनियम से हम लोगों हम लोगों ने लिया था। हालांकि उसमें एक चीज़ छोड़ के, वो क्या था, मूल अधिकारों का निलंबन। मूल अधिकारों का निलंबन हम लोग पढ़ेंगे कहाँ, ये जर्मनी से लिया गया था, तो ये बात जरूर याद रखिएगा। जर्मनी से मूल अधिकारों का निलंबन लिया गया था। अभी आगे पढ़ेंगे कैसे निलंबित होंगे अधिकार। और इधर आठ <clears throat> अनुच्छेद तीन सौ बावन के प्रावधान किससे लिए, 1935 के अधिनियम से लिए। ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग की <clears throat> यह प्रावधान क्या है। तो हम लोगों ने बात की कि यह प्रावधान एकात्मक व्यवस्था के रूप में लिया गया है। ठीक है, एकात्मक की विशेषता है ये आपातकाल। और उसके बाद क्या है, ये एकता अखंडता को बनाए रखने के लिए संविधान में शामिल किया गया। कभी एमसीक्यू में आपको कथन कारण में पूछ ले इस तरीके से कि भारतीय संविधान में राष्ट्रीय आपात की व्यवस्था एकात्मक व्यवस्था के तहत अपनाया गया है, कारण क्योंकि इससे भारत की एकता अखंडता को बनाए रखा जा सकता है। तो इसमें क्या होगा, ए और आर यानी जो कथन है और कारण है एक दूसरे को स्पष्ट करता है, तो ऑप्शन ए सही होगा। तो इस बात को याद रखिएगा, इस तरीके ही के ही क्वेश्चन आपको नए ट्रेंड में यूपीएससी या यूपीपीएससी में मिलेंगे। खासतौर में यूपीपीएससी में तो अब ट्रेंड ही चेंज हो गया, जान ही रहे हैं। अब बात करते हैं कि <clears throat> ये जो आपातकाल की व्यवस्था है हमारे यहाँ, EMERGENCY की बात की जाती है तीन सौ बावन के तहत, उसमें क्या है, कैसे लगाया जाता है। तो देखिए असाधारण परिस्थिति, असाधारण परिस्थिति की बात हम लोगों ने की थी। आपात शब्द जो संविधान में आपात शब्द को डिफाइंड किया गया है वो असाधारण परिस्थिति के बारे में किया गया है, जो साधारण नहीं है। तो यहाँ तीन आधार थे पहले मूल संविधान में। एक क्या था, एक था युद्ध। अगर मान लीजिए कोई देश कोई देश भारत पर आक्रमण करता है, युद्ध करता है, ठीक है, युद्ध। दूसरा होता है बाह्य आक्रमण। युद्ध का मतलब ये होता है, अच्छा हाँ यहाँ शब्द भी समझा दूँगा अभी। एक तो युद्ध, दूसरा बाह्य आक्रमण और तीसरा था आंतरिक अशांति। आंतरिक अशांति के आधार पर उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बावन के प्रयोग करने की बात की गई थी कि आप इसका तीन सौ बावन का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा आंतरिक अशांति की जगह सशस्त्र विद्रोह जोड़ दिया गया। अभी इसको बताते हैं कि ऐसा क्यों जोड़ा गया या क्या था। तो सबसे पहले हम लोग एक एक शब्द को डिफाइन करते हैं। देखिए, पहले होता है युद्ध। युद्ध का मतलब क्या होता है? जब दो देश कॉम्बैट करते हैं, हैंड टू हैंड कॉम्बैट करते हैं, लड़ाई करते हैं, मतलब दो देश युद्धरत घोषित होते हैं। मान लीजिए कि भारत और पाकिस्तान लड़ता है, अब युद्ध की घोषणा हो गई, तो वो सिचुएशन होता है युद्ध, उसको हम लोग ऑफिशियली युद्ध कहेंगे। जैसे मान लीजिए उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई, उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई, ठीक है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हमको, हम लोग युद्ध में शामिल ही नहीं होते और कोई हमारे ऊपर अटैक कर देता है, और उस अटैक के जवाब में हम लोग करते हैं, उस, उस अटैक का जब जवाब देते हैं तो उसको हम क्या कहेंगे, बाह्य आक्रमण। जैसे हम तो लड़ना नहीं चाह रहे हैं, न लड़ने के लिए इनिशिएट कर रहे हैं, लेकिन अगला देश हमारे ऊपर अटैक कर दे रहा है। सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या है इसका, कारगिल। कारगिल में क्या हुआ था, पाकिस्तान के घुसपैठी आए और कारगिल पहाड़ियों पे छुप गए, और छुपने के बाद वो उस, इस एरिए को कब्जा करने लगे, तो वो बाह्य आक्रमण था। भारत तो युद्ध कर नहीं रहा था उनसे, फिर उन घुसपैठियों को भगाया हम लोगों ने। कारगिल वॉर पूरी तरीके से वॉर के श्रेणी में नहीं आती, इसीलिए क्योंकि उसको ऑफिशियली युद्ध घोषित ही नहीं किया गया था। तो बाह्य अटैक, देखिए शब्दों का कितना बढ़िया खेल है कि उस समय अगर उन लोगों ने युद्ध ही डाल दिया होता और बाह्य आक्रमण ना डाला होता तो भी समस्या आ जाती। तो बाह्य आक्रमण और आंतरिक अशांति, आंतरिक अशांति ये बड़ा अनडिफाइंड वर्ड है और इसी इसी का सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्सी भी हुई, इसी शब्द पर सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्सी हुई। हुआ क्या था कि देखिए युद्ध के आधार में हम, हमारे यहाँ भारत में तीन बार EMERGENCY लगाई गई, थ्री टाइम्स। कब कब लगाई गई इसी के आधार पे हम आपको बताते रह रहे हैं कि तीन बार EMERGENCY लगाई गई। पहला कब लगा है, तो पहला तो हम वर्ड से ही डिफाइंड हो जाता है कि तीन सौ <clears throat> युद्ध से। तो युद्ध कब लड़ा गया था, भारत का पहला युद्ध कब था, मतलब ऑफिशियली जब हम लड़े थे, वैसे तो पाकिस्तान से लड़े थे सैंतालीस में, लेकिन उस समय हमको आवश्यकता नहीं पड़ी। हमें इसकी आवश्यकता पड़ी जब चाइना अटैक करता है तो उन्नीस सौ बासठ में, पहली बार उन्नीस सौ बासठ में लगाते हैं हम फर्स्ट टाइम, ठीक है। दूसरी बार कब लगेगा, दूसरी बार कब लगेगा? जब पाकिस्तान से हम लोग लड़ाई कर रहे होंगे, पाकिस्तान से लड़ाई कर रहे होंगे तो कब लगेगा? 1971 में इंदिरा गांधी लगाएँगी। और तीसरी बार जो हमारे यहाँ आपातकाल लगेगा वो लगेगा आंतरिक अशांति के आधार पर। ये जो टर्म हमने आपको दिखाया आंतरिक अशांति, इसी के आधार पर प्रयोग किया जाएगा। अब इसको डिफाइंड ही करना बड़ा, क्या कह सकते हैं, बड़ा ही, ये शब्द ही बड़ा कॉम्प्लेक्स है। अब आप ये सोचिए कि कोई भी सरकार है वो ये डिफाइन करे कि कोई उनके खिलाफ प्रोटेस्ट कर रहा है, तो वो भी तो उसको डिफाइन कर सकते हैं कि हाँ ये आंतरिक अशांति फैला रहे हैं, रोड रेल ये सब जो जाम कर रहे हैं। आंतरिक अशांति बड़ा ही डिस्प्यूटेड हो गया। तो 1900 और जो तीसरा हम आंतरिक अशांति के आधार पर लगाया, जो प्रोटेस्ट हुआ था इंदिरा गांधी के खिलाफ, तो वो हमने लगाया, भारत में लगा 1975 में। और ये किसके आधार पर लगा था? आंतरिक अशांति के नाम पे। अब आंतरिक अशांति क्या, सरकार के खिलाफ अगर आप प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो उसको भी उसी श्रेणी में डाल के आपातकाल लगाया जा सकता है। और आपातकाल लगा के क्या होगा कि केंद्र की सरकार क्या करेगी, राज्य सरकार की सारी पावर एब्जॉर्ब कर लेगी, खींच लेगी और खुद यूज़ करेगी। कैसे करेगी वो तो अभी हम लोग क्लास में समझ लेंगे। तो तीन बार हम लोगों ने प्रयोग किया, लेकिन आंतरिक अशांति चूँकि शब्द ही बड़ा डिस्प्यूटेड था, तो बाद में जब EMERGENCY 1975 में लगा दी गई और उस EMERGENCY को लेकर, देखिए EMERGENCY को लेकर विवाद कभी नहीं होता, उन्नीस सौ बासठ में भी लगा, 1971 में भी लगा, कभी कोई इशू नहीं आया। बट 1975 की EMERGENCY जो आंतरिक अशांति के आधार पर लगाई गई थी, उससे बड़ा ज़्यादा डिस्प्यूट हुआ। बहुत ज़्यादा लीडर, जो पॉलिटिकल लीडर थे उनको अरेस्ट कर लिया गया, सारी चीज़ें हो गई, केंद्र सरकार कई राज्य सरकारों को बर्खास्त कर दी, इस तरीके से सारी चीज़ें बर्खास्त करके राष्ट्रपति शासन वहाँ लगा दी। तो इस तरीके से कहीं ना कहीं मनमानी शुरू हो गई थी। तो इसीलिए इसी आधार पर क्या हुआ, इंदिरा गांधी की सरकार भी गिर गई 1977 में। और 77 में जब सरकार गिरी तो उनको भी चेतना आई और फिर नई सरकार आई, नई सरकार आई मोरारजी देसाई की 77 में। तो उन्होंने सबसे पहला काम क्या किया कि जो ये मुद्दा है, ये इससे जो केंद्र सरकार कहीं ना कहीं तानाशाही कर रही थी, ये आंतरा आंतरिक अशांति वाला जो क्लॉज था, जो शब्द था, उसी आंतरिक अशांति के शब्द को ही खत्म कर दिया और चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 कर दिया। 77 में उनकी सरकार आई तो 1978 में इन्होंने संशोधन किया और संशोधन की जगह उन्होंने कहा क्या कि भाई ठीक है, ये हम मानते हैं कि <clears throat> देश में भी विद्रोह हो सकते हैं, विद्रोह भी, विद्रोह को भी उन्होंने श्रेणी में नहीं डाला। उन्होंने कहा सशस्त्र विद्रोह, अगर कोई आर्म्स ग्रुप लेके, मतलब आर्म्स लेके आपका विद्रोह करे, एग्जाम और एग्जाम्पल ले लीजिए तो नक्सलिज्म, या फिर आप देख रहे हैं उल्फा उल्फा क्या कर रहे हैं, सशस्त्र विद्रोह ही तो कर रहे हैं, ठीक है। तो सशस्त्र विद्रोह को इसका आधार बनाया गया जो जेन्युइन भी है।
ठीक है, तो ये शब्द इसीलिए जोड़ा गया। तो आप लोग को समझ में आया होगा अभी तक कि क्या हुआ कि आंतरिक, पहले क्या था संविधान में, युद्ध, बाह्य आक्रमण और आंतरिक अशांति। लेकिन बाद में क्या किया गया कि चूंकि आंतरिक अशांति एक बड़ा ही डिस्प्यूटेड शब्द हो गया, उससे केंद्र सरकार कहीं ना कहीं तानाशाही करने लगी। तो ऐसी स्थिति में आके चौवालीसवां संविधान संशोधन किया गया और उसमें आंतरिक अशांति के शब्द को हटाकर सशस्त्र विद्रोह कर दिया गया। क्या किया गया? सशस्त्र विद्रोह। ठीक है, तो ये पूरा सिनेरियो रहा। और तीन बार कब कब लगा था? तो उन्नीस सौ बासठ में लगा, फिर कब लगा? इकहत्तर में लगा, और फिर कब लगा? पचहत्तर में लगा। और सबसे ज़्यादा चर्चा में पचहत्तर ही रहता है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि आंतरिक अशांति का जो शब्द है वो कितना इस, इसको मैनिपुलेट किया जा सकता है। ठीक है, तो ये इन आधारों पर लगाया जा सकता है। तो आपके दिमाग में आएगा भाई कौन लगाएगा, अब ऐसे तो, और उसके बाद आधार तो आपका क्लियर हो गया, तो कौन लगाएगा, इस तरीके की बातें चलेंगी। ठीक है, तो अब हम लोग बात करेंगे कि लगाने वाले के बारे में कि कौन लगाएगा। तो मूल संविधान में क्या था कि मंत्रिपरिषद के सलाह पर बात होती थी कि मूल संविधान में हम लोग क्या करते थे कि मंत्रिपरिषद के सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा प्रयोग करने की बात कही गई थी। लेकिन उन चौवालीसवां संविधान संशोधन किया गया और इसमें क्या कहा गया जानते हैं कि मंत्रिमंडल के लिखित परामर्श पे होना चाहिए, मंत्रिमंडल के लिखित परामर्श पे होना चाहिए। और इसमें एक बात आई मंत्रिमंडल शब्द की, तो चलिए पहले हम लोग इसको समझ लेते हैं कि ऐसी क्या आवश्यकता पड़ गई। देखिए, मंत्रिपरिषद के सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा प्रयोग करने की बात कही गई। अब राष्ट्रपति, अब मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष एक तरीके से देखा जाए तो प्रधानमंत्री होता है। मान लीजिए कोई प्रधानमंत्री बड़ा मजबूत हुआ और उसने क्या किया, मंत्रिपरिषद की सलाह ही नहीं मानी, सलाह ना मान के वो संस्तुति दे दिया। और मतलब होता नहीं है कि प्रधानमंत्री के पास भाई पावर होती है, किसको मंत्री बना सकते हैं किसको नहीं, प्रधानमंत्री वाले चैप्टर में देखा था हम लोगों ने। होगा क्या, मान लीजिए कि <clears throat> प्रधानमंत्री कहा कि आपको साइन करना है, अरे आपको इस पर समर्थन देना है, मान लीजिए राष्ट्रपति शासन लगाना है, किसी प्रधानमंत्री को उन्होंने कहा समर्थन देना है, अब वो समर्थन तो दे दिए, अब समर्थन मजबूरी में दे दिए और राष्ट्रपति शासन लग गया, तो इससे क्या होगा, समस्या होगी। तो 1975 में यही विवाद हुआ था। 1975 में इंदिरा जी के साथ यही विवाद हुआ था कि उन्होंने मंत्रिपरिषद, वही वाली कहानी थी कि मंत्रिपरिषद की बहुत उस समय ज़्यादा वैल्यू नहीं होती थी, क्योंकि पॉलिटिकली वो पार्टी में हो चाहे सत्ता में हो, दोनों जगह बहुत ज़्यादा मजबूत हो चुकी थी 1975 में आते आते। तो मंत्रिपरिषद की एक मंत्रिपरिषद को कह दिया कि हाँ भाई आपको लगा देना है, और उनने लगा दिया। एक तरीके से देखा जाए तो पूछा तक नहीं, जो रियल बात है, उन्होंने अपना डिसीजन दे दिया, मंत्रिपरिषद ने हामी भर दी। तो अगर ऐसी सिचुएशन में अगर इतना पावर दे दिया जाए मंत्रिपरिषद को तो समस्या होती। तो जैसे ही फिर 1977 में मोरारजी की सरकार आती है तो उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है, मंत्रिपरिषद नहीं, मंत्रिपरिषद तो बहुत बड़ी हो गई, आप कैबिनेट, जो मंत्रिमंडल का मतलब कैबिनेट, कैबिनेट के लिखित परामर्श पे हर एक मंत्री का हस्ताक्षर होना चाहिए भाई, अगर लगाना है तो सभी मंत्रियों का साइन होना मैंडेट है, लिखित परामर्श पर ही ये लागू हो सकता है राष्ट्रपति शासन।
ठीक है, और पहली बार पूरे संविधान में पहली बार कैबिनेट शब्द का प्रयोग यहीं पे मिलता है आपको, मंत्रिमंडल का इसी जगह। ठीक है, तो यहाँ पर क्या किया गया कि मंत्रिपरिषद के सलाह के बजाय लिखित परामर्श की बात करी गई, जो सबसे इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए हम लोगों के, तो लिखित परामर्श पे क्यों हुआ लिखित परामर्श ये भी मैं बता दिया कि भाई कोई भी प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री की बात जल्दी मंत्री टालते नहीं, क्योंकि मंत्री बनाने का जो पावर होता है वो प्रधानमंत्री के पास होता है। वो जिसको रिकमेंड करते हैं राष्ट्रपति महोदय से, वो राष्ट्रपति महोदय उन्हीं को मंत्री बना देते हैं। तो अगर कोई ज़्यादा मान लीजिए मजबूत प्रधानमंत्री आ गया, मजबूत का इन द सेंस मतलब तानाशाह टाइप का, तो जैसे इंदिरा गांधी में ही आपको एग्जाम्पल में मैं बताया कि उस समय जब EMERGENCY 1975 में लगानी थी तो उनने पूछा तक नहीं था। ठीक है, तो ये बात हुई। तो इसी चीज़ को बचाने के लिए संविधान में संशोधन किया गया चौवालीसवां, और उसके बाद क्या किया गया कि लिखित परामर्श की बात कही गई। ये बात आपको समझ में आ गई कि भारत में इतना जल्द आसान नहीं है तानाशाही करना, क्योंकि लोकतांत्रिक व्यवस्था में अगली सरकार आएगी तो चेंज भी कर देगी, क्योंकि उसको भी पता है कि अगर ये व्यवस्थाएँ नहीं चेंज करेगी तो तानाशाही आ जाएगी। यही हुआ उन उन्नीस सौ सतहत्तर में मोरारजी देसाई की सरकार में कि उन्होंने चौवालीसवां संविधान संशोधन बड़ा इंपॉर्टेंट है, अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे इसको और। तो चौवालीसवां संविधान संशोधन में बहुत कुछ परिवर्तन किया इन्होंने इंदिरा जी को के चीज़ों को लेकर। तो ठीक है, तो कौन नियुक्त करेगा, मतलब कौन लागू करेगा, तो राष्ट्रपति महोदय लागू करेंगे। किसके सलाह पर? मंत्रिपरिषद के लिखित परामर्श पे। लिखित पर, लिखित शब्द जरूर याद रखिएगा। ठीक है, अब बात करते हैं, अब मान लीजिए कि अब कैसे लगेगा। एक तो ये हुआ है कि मंत्री कैबिनेट के लिखित परामर्श के आधार पर लगाया जाता है, लेकिन लगाने की प्रक्रिया क्या है, तो एक इसकी स्पेशल प्रक्रिया है, इतना आसान नहीं है कि कोई भी आदमी इसको लगा दे। तो क्या है इसकी प्रक्रिया, उसको समझते हैं। पहले क्या होगा कि संघ के, ये देखिए, संघ के मंत्रिमंडल की लिखित सलाह के बाद ही राष्ट्रपति द्वारा आपातकाल की घोषणा की जा सकती है। जैसा कि हम लोग अभी बात किए कि लिखित परामर्श होना चाहिए। अब लिखित परामर्श के बाद क्या होगा, एक महीने का समय दिया जाएगा संसद को, एक महीने का समय दिया जाएगा संसद को, जहां दोनों सदनों से, लोकसभा से, लोकसभा से और राज्यसभा से अलग-अलग पारित कराकर इनको फाइनल करना होगा। एक महीने का समय, एक मही-, एक मंथ का समय दिया जाएगा और अलग-अलग पारित कराना है, इसमें संयुक्त बैठक वैठक नहीं होगी कुछ भी, ठीक है, अलग-अलग पारित कराना होगा। और इसको फिर ये लगातार चाहें तो छः-छः महीने के लिए बढ़ा सकते हैं, यानी आपातकाल जो EMERGENCY है वो छः महीने तक चलेगी।
ठीक है, और छः महीने के बाद फिर यही प्रोसेस ये दोबारा करेंगे। जैसे मान लीजिए कि EMERGENCY लगानी है, अब EMERGENCY लगानी है तो क्या किया जाएगा, मान लीजिए कि <clears throat> लगानी है, कहीं पे कुछ बात हो गई, तो क्या होगा, पहले तो मंत्रिमंडल क्या है यानी कैबिनेट क्या है, लिखित परामर्श देगा कि हाँ भाई यहाँ लगाने की आवश्यकता है, राष्ट्रपति महोदय अनुमोदित कर देंगे कि हाँ राष्ट्र अब आपातकाल लगने जा रहा है। तो फिर एक महीने का समय मिलता है, आपातकाल तो मान लीजिए लग गया, एक महीने का समय मिलेगा आपको किसको, संसद को, और संसद में भी किसको, लोकसभा और राज्यसभा, इन दोनों से स्पेशल मेजोरिटी से, ये तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, लोकसभा और राज्यसभा, इनमें स्पेशल मेजोरिटी, विशेष बहुमत। विशेष बहुमत में क्या होता था, उपस्थित तथा मतदान करने वालों का दो बटा तीन तथा संपूर्ण का बहुमत प्लस संपूर्ण का बहुमत, तो विशेष बहुमत दो बटा तीन से पास करना है प्लस उनको बहुमत भी दिखाना है, ठीक है। इसको तो बताए थे क्या प्रोसेस है। तो इससे इन दोनों सदनों से अलग-अलग पास होगा, और अलग-अलग पास होने के बाद जैसे ही दूसरे सदन से पास हो जाएगा वैसे ही आपातकाल छः महीने के लिए लग जाएगा। फिर छः महीने में ख़त्म हो गया आपातकाल, फिर यही प्रोसेस रिपीट होगा, फिर मंत्रिमंडल रिकमेंडेशन देगा लिख के, फिर लोकसभा और राज्यसभा से अलग-अलग पास करा के, इस तरीके से चाहे तो सरकार उस क्षेत्र में असंख्य बार, सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है, असंख्य बार अनलिमिटेड टाइम तक वो विस्तारित किया जा सकता है, जितना चाहे उतनी बार वो लगाया जा सकता है। इसमें लिमिटेशन नहीं है कि पता चला एक ही साल के लिए लगेगा उसके बाद नहीं लगेगा, ये लगाते रहेंगे। क्यों ऐसा क्यों किया गया? मान लीजिए कोई युद्ध है और युद्ध लंबा चला गया, और युद्ध लंबा चला गया, मान लीजिए दो तीन साल चार साल के लिए चला गया, तो उस क्षेत्र में क्या है, आपातकाल लगाने की ज़रूरत पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी? या फिर कोई क्षेत्र है वहाँ पर बहुत ज़्यादा इंसर्जेंट ग्रुप वगैरह या सशस्त्र विद्रोह वगैरह कर दिए और वो लंबा चल रहा है लड़ाई, तो वहाँ पे भी ये लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन सरकारें इसका अंतिम रूप से प्रयोग करती हैं, अंतिम विकल्प के रूप से, प्रथम विकल्प नहीं मानती हैं। इसको लगाने से पहले अंतिम, अंतिम विकल्प के रूप में वो सोचती हैं इसके बारे में। अब बात करते हैं, तो ये हम लोग एक बात कर समझ लेते हैं इसी को एक चार्ट, इसी चार्ट से कि ये छः माह तक मैक्सिमम लगाया जा सकता है। क्या होगा कि सबसे पहले क्या, सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले हमारे राष्ट्रपति महोदय क्या कहेंगे, कैबिनेट के सलाह पे, कैबिनेट के सलाह पे राष्ट्रपति जी अनुमोदित करेंगे, पी फॉर प्रेसिडेंट, ठीक है। राष्ट्रपति जी जब अनुमोदित करेंगे तो क्या होगा, ये आएगा लोकसभा राज्यसभा, दोनों से अलग-अलग पारित कराना है, किससे, स्पेशल मेजोरिटी से, स्पेशल मेजोरिटी से। स्पेशल मेजोरिटी में क्या होता है? उपस्थित तथा मतदान करने वालों का दो बटा तीन तब तथा संपूर्ण का बहुमत। तो स्पेशल मेजोरिटी से पास हो गया। और इसमें क्या है, ज्वाइंट सीटिंग नहीं होगी, संयुक्त बैठक नहीं होगा। इसको टोटल एक माह के भीतर ही पार, पास कराना है, एक माह, एक महीने के भीतर पास कराना है। उसके बाद ये छः महीने के लिए लागू हो जाएगा और छः महीने के बाद फिर क्या होगा, यही प्रोसेस फिर से रिपीट करेगा, रिपीट करेगा। ठीक है, तो ये प्रोसेस जरूर याद रखिएगा, यानी संसद से एक महीने के भीतर, ये वर्ड याद रखिएगा, एक महीने वाला वर्ड जरूर याद रखिएगा। एक महीने के भीतर कहाँ से, संसद से, वन मंथ। और कितने महीनों के लिए इम्पोज करेंगे, छः महीने के लिए। ठीक है, क्या इसमें संयुक्त बैठक होती है? नहीं होती है, संयुक्त बैठक नहीं होगी। कौन सी मेजोरिटी यूज़ करेंगे? स्पेशल मेजोरिटी, विशेष बहुमत, स्पेशल मेजोरिटी। ठीक है, और <clears throat> इसके बाद कितनी बार लगाया जा सकता है? तो अनलिमिटेड टाइम, इनफाइनाइट टाइम, ठीक, जब तक चाहे। तो इस तरीके से इसको लगाया जा सकता है। लगाए जाने का प्रोसेस बहुत ढंग से पढ़ आप लोग देख लीजिएगा। अब बात करते हैं कहाँ लगाया जाएगा, कौन से क्षेत्र में लगाया जाएगा। तो अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रयोग सम, पहले संपूर्ण भारत में किया जा सकता है या किसी भाग में किया जा सकता है। संविधान में क्या था, पहले व्यवस्था थी कि संपूर्ण भारत में लागू हो जाता था, लेकिन बाद में क्या है, इसको भी चेंज किया गया और ये कहा गया कि ज़रूरी थोड़ा ना है कि पूरे भारत में ही आप लागू करें। पता चला कि बॉर्डर एरिया में लड़ाई चल रही तो पूरे भारत में क्यों लागू हो, पूरा भारत क्यों प्रभावित हो, या फिर सशस्त्र विद्रोह हो जाता है तो सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में भी क्यों पूरे भारत में लागू हो, वो क्यों वो पूरे भारतवर्ष में लागू हो, इस तरीके की बातें की जाती हैं। तो इसी संदर्भ में क्या किया गया कि तीन सौ बावन का प्रयोग संपूर्ण भारत में ना करके किसी भाग में भी कर सकते हैं। पता चला कि जम्मू एंड कश्मीर में लड़ाई हो रही है, युद्ध चल रहा है या बाह्य अटैक हो गया तो केवल वहीं पे लागू कर दिया, उस क्षेत्र पे भी लागू, मतलब पूरे क्षेत्र पे भी नहीं, उसी क्षेत्र पे, मान लीजिए कारगिल वाले क्षेत्र पे, तो उस क्षेत्र के कुछ एरिया तक ये लोग लागू कर लिए। ठीक है, तो ये कहाँ लगाया जाएगा, तो संपूर्ण भारत या किसी भाग में। कभी आ जाए ऑप्शन में कि केवल सिर्फ और सिर्फ संपूर्ण भारत में, तो ये भी गलत है। ठीक है, अब बात करते हैं, <clears throat> ये ये महत्वपूर्ण है कि मूल संविधान में संपूर्ण भारत की बात कही गई थी, लेकिन बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा किसी भी भाग में अलग से लगाया जा सकता है। यहाँ चौवालीसवां संविधान संशोधन मत मारिएगा, यहाँ बयालीसवां संविधान संशोधन मारिएगा। क्यों? क्योंकि ये संपूर्ण भारत में के बजाय थोड़े थोड़े छोटे क्षेत्रों में भी लगाया जा सकता है, जो हम अभी आपको बताया कि क्यों लगाना जरूरी है।
अब बात करते हैं कि हटाए जाने की क्या प्रक्रिया है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो राष्ट्रपति जब चाहे मंत्रिपरिषद की सलाह पे हटा सकता है। यहाँ पर संसद की अनुमोदन की आवश्यकता नहीं है। लगाए जाना टफ है, हटाना बहुत आसान कर दिया गया। क्यों? क्योंकि अब मंत्रिपरिषद यानी आपकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जब कहे, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर कहीं राष्ट्रपति महोदय से कि ऐसा है, वहाँ पर अब आवश्यकता नहीं है, आप इसको हटा सकते हैं। तो क्या किया जाएगा? हटा दिया जाएगा। एक तो ये हो गया। दूसरा क्या तरीका है? यदि लोकसभा यदि लोकसभा साधारण बहुमत से हटाने का प्रस्ताव पारित कर देती है, यदि लोकसभा साधारण बहुमत से हटाने का प्रस्ताव पारित कर देती है तो भी हो जाएगा। ठीक है, यदि लोकसभा साधारण बहुमत से हटाने का प्रस्ताव पारित कर देती है तो यह समाप्त हो जाएगा। राज्यसभा की कोई आवश्यकता नहीं है। ये क्लॉज जरूर याद रखिएगा कि यहाँ राज्यसभा की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं पड़ेगी। लोकसभा ही अगर केवल पास कर दी कि हाँ ठीक है आप हटा दीजिए, वो भी साधारण बहुमत से। और वहाँ लगाए जाने समय में हम लोग क्या देख रहे थे, वहाँ क्या था, स्पेशल मेजोरिटी थी, विशेष बहुमत था। और यहाँ हम लोग क्या यूज़ कर रहे हैं, यहाँ हम लोग कर रहे हैं साधारण बहुमत। ठीक है, तो यहाँ हटाए जाने के प्रोसेस को थोड़ा आसान बनाया गया और वहाँ लगाया जाना काफ़ी टफ बनाया गया है, क्योंकि विशेष बहुमत वो भी अलग अलग पारित होना कितना टफ है। और हटाया जाना क्या है कि लोकसभा से सिंपल मेजोरिटी से अगर 200 लोग भी उपस्थित हैं, 300 लोग भी उपस्थित हैं तो ईजिली ये पास करा देंगे, राज्यसभा में भी जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अब तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि अगर ये एक बात बताइए कि अगर सत्र ही नहीं चल रहा है, अगर सत्र नहीं चल रहा है तो क्या होगा? तो क्या होगा कि लोकसभा के दस परसेंट, दस प्रतिशत सदस्य हस्ताक्षर करके राष्ट्रपति से कह दें विशेष बैठक बुलाने के लिए कि एक बैठक बुला दीजिए और उसमें साधारण बहुमत से हम लोग प्रस्ताव पारित कर देंगे और तीन सौ बावन समाप्त हो जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट है ये हम लोगों को दिया गया है अनुच्छेद तीन सौ बावन के आठवें खंड में। क्या है कि ज़रूरी तो है नहीं कि सत्र हमेशा चले, और सत्र नहीं चल रहा है तो भाई आपके पास क्या है, एक तो मंत्रिपरिषद बोल दे, मंत्रिपरिषद मान लीजिए नहीं बोल रही है लेकिन संसद सदस्यों को लग रहा है कि अब हटा देना चाहिए, तो उसमें क्या होगा कि 10% संसद सदस्य का ऐसा है साइन करके कि राष्ट्रपति महोदय इसको एक विशेष बहुमत बुला, बैठक बुला लीजिए, उस बैठक में हम सभी लोग शामिल होंगे और उसमें हम लोग साधारण बहुमत से प्रस्ताव पारित कर देंगे, संकल्प पारित कर देंगे। उतने में चौदह दिन, चौदह दिन के भीतर हम लोग बैठक बुला के फाइनल कर लेंगे, मतलब कुल मिलाकर सिंपल मेजोरिटी से हम पास करा लेंगे। तो ये सारी बातें हटाने को लेकर है क्या कि अगर या तो मंत्रिपरिषद कह दे, मंत्रिपरिषद नहीं कहती है तो क्या होगा कि साधारण बहुमत से लोकसभा ही पास कर दे, लोकसभा भी नहीं पास करती तो तीसरा क्या होगा कि तीन सौ बावन आठ के तहत क्या कहें, सत्र चल नहीं रहा है तो 10% संसद सदस्य, जैसे इस समय 545 है तो 545 के चौवन, मतलब चौवन सांसद भी अगर हस्ताक्षर करके दे दे राष्ट्रपति महोदय को कि एक विशेष सत्र बुला लीजिए, उस सत्र में हम लोग क्या बात करेंगे, विशेष बैठक में हम लोग बात करेंगे आपातकाल को हटाने को लेकर, और वहाँ साधारण बहुमत से हम आराम से इसको पारित करा लेंगे। ठीक है, अब बात करते हैं प्रभावों की।